मुसहर जाति के व्यक्ति को प्रत्याशी बनाकर राष्ट्रीय जनता दल ने कोई एहसान नहीं कर दिया है। यह बात कुछ दिन पहले भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने कहा था और उनके इस बयान के बाद कुशेश्वर स्थान विधानसभा क्षेत्र में मुसहर जाति को लेकर राजनीति खूब तेज हो गई है। आप उपचुनाव के रण का अंदाजा सिर्फ इतने से लगा सकते हैं कि जो विशेषज्ञ दोनों विधानसभा सीटों को करीब से देख रहे हैं, उनका कहना है कि दोनों पार्टियां यानी कि राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड की तरफ से एक एक व्यक्ति से संपर्क करने की योजना चल रही है। मतलब कि दोनों तरफ से उम्मीदवार हर घर के दरवाजे पर जाकर व्यक्तिगत तौर पर मतदाताओं से मिलना चाहते हैं और इसके लिए उनके कार्यकर्ता भी लगे हुए हैं। आमतौर पर विधानसभा चुनाव को लेकर इतने छोटे स्तर पर तैयारी नहीं होती है, लेकिन यह उपचुनाव जदयू के लिए भी और राजद के लिए भी कितना महत्वपूर्ण है यह दोनों पक्ष जानते हैं और इसी लिहाज से कोई भी पक्ष कहीं कोई चूक होने देना नहीं चाहता है। जो लोग करीब से चुनावी तैयारी को देख रहे हैं वे बताते हैं कि उपचुनाव की तैयारी ऐसी है जैसा पंचायत चुनाव के दौरान हमें देखने को मिलता है। मतलब कि उम्मीदवार या फिर उसके कार्यकर्ता हर एक व्यक्ति से व्यक्तिगत रूप से संपर्क करें। इधर राष्ट्रीय जनता दल ने कुशेश्वर स्थान से अपना उम्मीदवार गणेश भारती को बनाया है, जो मुसहर समाज से ताल्लुक रखते हैं। तो दूसरी तरफ जदयू और भाजपा के नेता lalu prasad yadav पर मुसहर जाति के नेताओं को ठगने का भी आरोप लगा रहे हैं। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम explainer.
Palm View hospital, Patna का सबसे शानदार अस्पताल, जहां ट्रॉमा सर्विसेज के साथ यूरोलॉजी का भी उचित इलाज होता है। इसी के साथ यहां आपातकालीन सेवा जैसी अन्य व्यवस्थाएं भी उपलब्ध हैं।
बिहार में चुनाव के लिहाज से जाति वाला गणित सबसे महत्वपूर्ण है और इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता है। अब विधानसभा के उपचुनाव में जाति ही सबसे बड़ा मुद्दा बनकर उभरा है। यह विडंबना है कि चुनाव के बाद हम सब विकास के बारे में बात करते हैं, लेकिन चुनाव के वक्त हम सब जाति के इर्द गिर्द घूमते हैं। हम इस वीडियो में विशेष रूप से कुशेश्वर स्थान विधानसभा के बारे में चर्चा करेंगे। कुशेश्वर स्थान विधानसभा को लेकर जदयू की तरफ से जीतन राम मांझी को खास तौर पर आगे किया जा रहा है। इसका भी सबसे बड़ा कारण जाति वाला गणित है। जनता दल यूनाइटेड की उम्मीद है कि जीतन राम मांझी के प्रयोग से कुशेश्वर स्थान विधानसभा सीट पर राष्ट्रीय जनता दल के मुसहर समाज से आने वाले प्रत्याशी का तोड़ निकाला, निकाला जा सकता है। जदयू की तरफ से जीतन राम मांझी को आगे किया जाएगा। इस बात का अंदाजा तभी हो गया था जब कुछ दिन पहले जीतन राम मांझी ने lalu prasad yadav को लेकर एक ट्वीट किया था और लिखा था कि माननीय lalu prasad yadav जी, जब आप बिहार के अघोषित सीएम थे तब मैंने माउंटेन मैन दशरथ मांझी जी को सम्मान दिलाने के लिए कई बार आपसे अनुरोध किया और आपका जवाब था मुसहर कुर्सी पर बइठे ला हो मांझी जी।
आगे जीतन राम मांझी ने लिखा था कि खैर आज जीतन के डर से ही सही, पर आपने मुसहर को सम्मान देना तो शुरू किया, ये डर अच्छा है। आपके और हमारे लिए यह सिर्फ एक ट्वीट हो सकता है, लेकिन राजनीतिक रूप से यह कितना महत्वपूर्ण है यह बात सिर्फ हमारे राजनेता समझ सकते हैं। राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से कोशिश की गई है कि जाति वाला समीकरण साधकर चुनाव जीता जाए, लेकिन जदयू की तरफ से जीतन राम मांझी को बीच में खड़ा कर समीकरण को तोड़ने का प्रयास हो रहा है। कांग्रेस पार्टी का कहना है कि कुशेश्वरस्थान में केवल जाति देकर उम्मीदवार बनाना कितना महंगा होगा, यह बात राष्ट्रीय जनता दल को चुनाव के बाद पता चल जाएगा। कांग्रेस पार्टी का कहना है कि उपचुनाव का परिणाम राज्य के राजनीतिक हालात को बदल सकता है, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल ने जो किया है उसका हश्र क्या होगा ये उन्हें पता चल जाएगा। जब उपचुनाव में राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार की चर्चा हुई तो महागठबंधन में शामिल लेफ्ट की पार्टियों ने बिना किसी सवाल जवाब के राजद का समर्थन किया, लेकिन कांग्रेस पार्टी बीच में खड़ी हो गई। जदयू के लिए सबसे बड़ी राहत की बात है कि कांग्रेस पार्टी भी वहां अपना उम्मीदवार उतार रही है और जदयू के नेता बखूबी जानते हैं कि जो जदयू विरोधी वोट है वो बटेगा तो इसका फायदा उनके उम्मीदवार को मिलेगा। जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने भी उपचुनाव को लेकर कहा था कि lalu yadav ने मुसहर समाज के नेता को ठगा है। इसके बारे में उन्होंने पूर्व पशुपालन मंत्री भोला राम तूफानी का नाम लिया और कहा कि पहले उन्हें हेलीकॉप्टर पर घुमाया और उसके बाद से उन्हें घर बुलाकर उनके भरोसे का फायदा उठाकर फर्जी दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करवा लिया और चारा घोटाला में उन्हें भी अभियुक्त बना लिया, जबकि उन्होंने घोटाले का एक रुपया भी नहीं लिया था। यह सब बयानबाजी तब शुरू हुई जब lalu prasad yadav ने मुसहर समाज से आने वाले व्यक्ति को प्रत्याशी बनाए जाने पर बयान दिया था। राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से तैयारी पंचायत स्तर पर की जा रही है, मतलब कि राजद ने अपने विधायकों को एक एक पंचायत का जिम्मा सौंपा है और वे विधायक वहां डेरा डालकर पार्टी का प्रचार भी कर रहे हैं। tejashwi yadav की तरफ से कहा गया है कि जिन विधायकों को जिस पंचायत का जिम्मा सौंपा गया है उसे हर हाल में जीतना भी है, अन्यथा इसकी जवाबदेही विधायकों की होगी। यह सब कुछ बताने का मतलब है कि राष्ट्रीय जनता दल ग्राम स्तर पर मतदाताओं से संपर्क कर रही है, जो उपचुनाव के महत्व को बताने के लिए काफी है। इस वीडियो को फिलहाल यही समाप्त करते हैं। आगे उपचुनाव को लेकर जो भी खबर आएगी उसे हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। वीडियो को आप शेयर कीजिएगा, अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए और अगर Youtube पर देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हों प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।